Hi everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. तो कैसे हैं सब लोग? I hope everyone is fine and you are taking good care of your health. तो आज का जो टॉपिक है इस वो है कि candle wax prediction on the sketch और आज का जो स्केच है वो है एक काउ ठीक है सब जानते ही हो गाय कितना इम्पोर्टेंट है हमारे स्पिरिचुअलिटी में ओके क्योंकि गाय बहुत ज़्यादा पवित्र होते हैं और डेफिनेटली यहाँ पे जो मैंने यहाँ पे जो ड्रॉ किया है, वो है कि this cow always gives me certain vibration कि आपके जीवन में हमेशा ही शुभ हो और ऐसा ही हो हमेशा ही। And this is what I want ठीक है? टाइमलेस है कलेक्टिव है for all zodiac signs and it is a general prediction channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। INSTAGRAM में फॉलो करें। INSTAGRAM का जो आईडी है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ रहेगा। You can also subscribe my another channel so let's get started so देख लेते हैं आपके जीवन में क्या शुभ शुरुआत होने वाला है। हम्म। यहाँ पे जब ड्रॉपिंग्स यहाँ पे गिरा ना, तब वहाँ पे मुझे ऐसा लगा कि that can be the letter U और R something like that okay L यहाँ पे है, ठीक है, और कुछ ऐसे मुझे इस तरह से पता नहीं क्यों महसूस हो रहा है कि there is the ice cream layer that is going up towards this one ठीक है, ये अप जा रहा है लेवल लेयर्स में जा रहे हैं ऊपर तक। <clears throat> मतलब इतना खुशी आने वाला है, इतना मीठापन आपकी ज़िंदगी में आने वाला है कि इसका लेवल ऊपर तक जा रहा है। आप देखो, आज गाय भी ड्रॉ किया है मैंने और उसका दूध से ही तो आइसक्रीम बनता है राइट सो, मैंने तो पता मुझे तो पता नहीं था कि यहाँ पे एक आइसक्रीम जैसा कुछ आएगा यहाँ पे but I feel that this is like ice cream layers जिस तरह से जितना भी खुशी मनाते हैं हम चाहे या ना चाहे हम आइसक्रीम तो ज़रूर खाते हैं ठीक है मिठाई के साथ साथ। And definitely it adds to our delicacy कहीं ना कहीं पे हमें बहुत खुशी मिलता है वो सब चीज़ खाने में। Of course and I do find celebrations होने से ही तो वो चीज़ होता है, ठीक है? और मुझे दिख रहा है कि धूमधाम से सेलिब्रेशन होते हुए and definitely you are going to certain places या आप अपने स्पेशल टाइम ठीक है, अपने जो भी पार्टनर है उनके साथ बिता रहे हो, एक ही आइसक्रीम खरीद के दोनों ही खा रहे हो उससे, ठीक है एंड Lots of things which are going on ठीक है, और यहाँ पे मुझे बताना है कि अभी इस तरह से दिख रहा है कि there is a hat okay so कोई भी ऐसा हो सकता है कि आपके पर्सन हो, आप हो हैट लवर्स हैं, आपको हैट पहन के फ़ोटो खिंचाना बहुत पसंद है and you will enjoy like anything ठीक है। देखो, मुँह से बबल गम फुलाते हुए <laughs> someone is chewing gum right someone is chewing chewing gum right okay so जब लोग बहुत ज़्यादा खुशी में होते हैं, बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील करते हैं या बहुत ज़्यादा टेंशन में होते हैं तो तो वो इस तरह से च्यूइंग गम खाते ही है राइट सो मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि yes you will be in a very happy mood और उससे बेटर तो और कोई चीज़ ही नहीं है कि आप जहाँ पे खुश रह रहे हो और ज़रूर आपके जीवन में इस तरह के मौके आपको मिल रहे हैं खुश होने का। I am getting very positive vibration four number L I is very important हो सकता है किसी का नाम यहाँ पे लीना हो, किसी का नाम यहाँ पे हो सकता है। ठीक है एट कैन बी लिपिका हो। Okay okay someone is trying to go over to London ऐसा भी हो तो हो सकता है। ओके लाजवाब मुझे यहाँ पे दिख रहा है, देखो। आ, जो मुझे यहाँ पे फील हो रहा है वो है कुछ लाजवाब चीज़ें आपकी ज़िंदगी में आ रहे हैं और आप बहुत ही उसको फील कर पा रहे हो। जो खुशी आप बहुत दिनों से, ठीक है, आप डिप्राइव्ड थे, आपको दिया नहीं गया था वो हक, ठीक है, आपको, आप जो डिजर्विंग थे आपको वो नहीं मिल रहा था, आप जो प्यार के इतना लायक हो आपको नहीं वो प्यार मिल रहा था, शायद अपने से, अपने परिवार से या किसी पार्टनर से, जो भी हो, you are going to get that love back once more in your life. So once more, ठीक है। And I do find cheerful atmosphere, मतलब आपके घर में इस तरह से माहौल बनते हुए दिखाई दे रहा है जहाँ पे सब लोग मतलब क्लैप दे रहे हैं, हाथ ताली दे रहे हैं। एंड डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हो सकता है कि आपने कुछ अचीवमेंट कर लिया, फिर लोगों को सुनाए हो कि देखो मैंने अचीव तो कर लिया, मेरा स्कोर्स तो इतना आ गया, मैं तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सिलेक्ट भी हो गया नेक्स्ट लेवल तक, ठीक है, सिर्फ मेरा एक ही लेवल बाकी है और उसमें मैं गारंटी हूँ कि उसको हम क्रॉस कर सकते हैं। Okay, so this is like that.
एंड आई डू फाइंड आपके घर में जो नानी है या बरदादी है या जो दादी है, उनकी आशीर्वाद पता नहीं मेरे मुंह से क्यों निकल रहा है, अगर है तो कहीं पे भी होंगे तो उनका आशीर्वाद आपके सर पे ज़रूर है। इसीलिए आप इतना बहुत ज़्यादा कामयाब होते जाओगे इन फ्यूचर, बिकॉज एंसेस्टर्स की ब्लेसिंग, आपके पूर्वजों की इनफैक्ट ब्लेसिंग्स भी आपके साथ हैं। देखो, एक चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ, शायद मुझे आपको बताना चाहिए या नहीं चाहिए मुझे नहीं पता। देखो, कभी-कभी क्या होता है ना, जब झोपड़पट्टी होते हैं तब वहाँ से उन लोगों को निकाल दिया जाता है और बहुत बड़ा बिल्डिंग बनता है, ठीक है। अभी वो बेचारे लोग कहाँ जाएंगे किसी को कोई परवाह नहीं होता। समटाइम्स इट इज़ दैट, और समटाइम्स ऐसा भी होता है कि उनको और भी कोई घर मिल जाता है रहने के लिए फ्री में, ठीक है। सो उनका, क्योंकि वो जो जिस लैंड पे बनाते हैं अपने घर, वो जनरली गवर्नमेंट का लैंड है, तो गवर्नमेंट किसी को भी दे देते हैं प्राइवेट को, तो वो ऐसा कर देते हैं। तो देखो, कोई भी नया चीज़ बनाने से पहले क्या होता है, किसी चीज़ का अंत हो गया। मैं इस तरह से आपको समझा रही हूँ ताकि आप समझें। तो आपके जीवन में कुछ चीज़ें हैं जो नष्ट हो गया है, ठीक है, लेकिन आपको उसका जो रिप्लेसमेंट है वो आपको मिल ही जाएगा, ठीक है। आप कभी भी, मुझे नहीं दिख रहा है आगे जाके कि आप किसी से भी, ठीक है, अपने हक से आप डिप्राइव्ड रहेंगे, मतलब आपको कोई भी आपका हक देने से नहीं रोक पाएगा। सो, मुझे ये बोल के भी मुझे दुख हो रहा है कि, कि देखो, जैसे टावर कार्ड है, राइट। सो टावर कार्ड मतलब क्या है, डिस्ट्रक्शन, पूरी तरह से ख़त्म हो जाना, आग लग जाना, जिस तरह से आ, मतलब उसका पूरा पूरी तरह से डस्ट हो जाना उस इमारत का। लेकिन क्या वहाँ पे फिर से इमारत बनाया नहीं जा सकता? Yes, there can be creation. अगर डिस्ट्रॉय हो रहा है, अगर कुछ चीज़ नष्ट हो रहे हैं, तो वहाँ पे कोई चीज़ बढ़ भी रहा है। So this is all that is happening in your life again and again. आपने शायद इससे पहले भी बहुत ज़्यादा अपने जीवन में काफ़ी परिवर्तन देखे हैं। कुछ बहुत बड़ा चीज़ खोया है तो आपने बड़ा चीज़ आगे जाके आप रिसीव भी करने वाले हो। कुछ रिलेशनशिप्स आपने खोया है बिकॉज आपको उस दौरान बहुत पेन हुआ होगा, अभी भी हो सकता है पेन, लेकिन आप दो तीन साल के बाद मेरा बात मान लेना, तीन साल के बाद ना आपको उस दर्द का और एहसास होगा ही नहीं। आपको जस्ट वो एक मेमोरी के जैसा, वो यादगार, मतलब एक पल के जैसा एक सपना देख लिया था आपको, ऐसा आपको फील होगा।
मुझे दिख रहा है यहाँ पे सम पर्सन जो जिनका बहुत ज़्यादा धर्म के ऊपर नॉलेज है, जिनका स्पिरिचुअल नॉलेज बहुत ज़्यादा है, ठीक है, उनके साथ आपका मुलाकात होना, फिर उनसे काफ़ी कुछ सीखना, उनसे बहुत कुछ, ठीक है, डिटेल्स लेना, उस तरह से मुझे दिख रहा है। उनके वजह से आपके घर में शांति आ रहा है। कुछ लोग यहाँ पे यज्ञ भी करने वाले हैं फॉर योर होम पीस, ठीक है। हो सकता है कि आप मानते हैं ये सब चीज़ों को, सो आपके सामने कुछ तो आप कर रहे हो and definitely it's there. Maybe uh, कुछ समय पहले हो सकता है कि आपके घर में कुछ फेस्टिवल है, जैसे uh, होली का दहन होता है, फिर कुछ लोगों के लिए ऐसा होता है कि uh, जैसे न्यू ईयर आता है, अपने अपने कम्युनिटी का जो न्यू ईयर आता है, लोहड़ी आते हैं, उसमें पता नहीं कुछ ऐसी ही चीज़ मुझे दिख रहा है कि कम्युनिटी सब लोग एक साथ है और कुछ यज्ञ कर रहे हैं या कुछ आग के रिलेटेड कुछ कर रहे हैं। आने वाले समय में हो सकता है कि किसी का बच्चे का नामकरण हो रहा है, उसके लिए यज्ञ रखा है, उस तरह से मुझे दिख रहा है। या आपने घर खरीदा है, घर की शांति के लिए आप कर रहे हो। Okay, but it is very positive, it is not negative. हाँ, एकदम नेगेटिव नहीं है वो। कुछ लोग आपके साथ ट्रिक्स खेल रहे हैं, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा सटल वे में, मतलब बहुत ही ज़्यादा हल्का वे में, जो आप नोटिस भी नहीं कर रहे हैं, आपके साथ ट्रिक्स खेल रहे हैं, आपको कुछ ऐसा जवाब देने की कोशिश कर रहे हैं जैसे आप समझ समझोगे नहीं और उनका भी बदमाशी आप पकड़ नहीं सकते। So it is going to end very soon. आप उस चीज़ों से बहुत दूर चले जाएँगे और आप माइंड भी नहीं करोगे उन लोगों के बातों के ऊपर। You will not mind also. Some bottles I am seeing, बहुत सारे बॉटल्स आपके आसपास है या शूज़ आपके आसपास है, शूज़ रैक के एकदम सामने आप बैठे हो या कुछ ऐसा है, क्योंकि मुझे यहाँ पे दिख रहा है। सब लोग के लिए नहीं, बट कुछ लोगों के लिए तो ज़रूर। यहाँ पे someone is kissing you on the forehead, आपके फोरहेड पे कोई किस करते हुए मुझे दिखाई दे रहा है। ये कोई भी हो सकता है गाइस। ऑलराइट, सो कोई आपको याद कर रहा है, मुझे ये तो पता चल रहा है, लेकिन वो कौन है ये पता नहीं। मे बी आपके रिलेटिव्स है या कोई और, I don't know. शायद वो जब जर्नी में जा रहे हैं वो आपको याद कर रहे हैं, मे बी आपके हस्बैंड, आपके वाइफ, क्योंकि हो सकता है कि आपको छोड़ के कोई दूसरा शहर में उनका ट्रांसफ़र हो रहा है, तो बहुत याद आ रहा है और वो अपना जो फीलिंग्स है आपके साथ शेयर नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि अगर आपके साथ उन्होंने शेयर किया ये फीलिंग्स, सो कहीं ना कहीं मे भी आप जा रहे हो छोड़ के, ऐसा भी हो सकता है कि there you are living the city, state और कंट्री, और आप बहुत ज़्यादा याद कर अपने पेरेंट्स को, अपने पार्टनर को, कोई भी हो सकता है, अपने बहन को, भाई को, किसी को भी। Okay I do find a lovely heart which has formed over here. दिल की दस्तक अगर किसी को सुनाई नहीं दे रहा था तो ज़रूर सुनाई देगा। ओके देखो, दो पर्सन यहाँ पे है और थर्ड जो है उसका सर जो है वो झुक गया है। इसका मतलब क्या है, जो थर्ड पार्टी वाला कुछ अगर आपकी ज़िंदगी में कोई थर्ड पार्टी की वजह से कुछ इस तरह से दूरियाँ आ गया था या आपके पेरेंट्स को कोई प्रोवोक कर रहा था आपके खिलाफ में जाके, तो वो हट जाएगा। ठीक है, वो हो सकता है कि आपके पेरेंट्स की कॉन्फिडेंस को जीत लिया था, ठीक है, ताकि आपको हटा दिया जा सके। मैं भी आपके भाई, आपके बहन, और ठीक है, कंटिन्यूअस आपके अगेंस्ट में पोक कर रहे थे ताकि आपको जायदाद से बेदखल कर पाए, ऐसा ज़रूर हुआ होगा। तो उन लोगों के लिए मैं कहना चाहती हूँ वो कुछ कर नहीं पाएंगे, क्योंकि आपके मॉम एंड डैड या आपके जो पेरेंट्स हैं वो आपके विषय में, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा अवेयर रहेंगे एंड डेफिनेटली उनके बातों को तो नहीं सुनेंगे। पहली पहली बार सुन सकते हैं, लेकिन बार बार बोलने से भी वो नहीं मानेंगे। बाद में उनको पता चल जाएगा कि उन्होंने जिनके ऊपर इतना ज़्यादा भरोसा किया था तो वो सबसे ज़्यादा गद्दार निकला। I can find lot of 22, 22, triple two, ठीक है, इस तरह से मुझे दिख रहा है। Okay, someone is trying to mess up in your life. आपके ज़िंदगी को जिस तरह से बोला जाता है ना कि ख़राब करने में तुला हुआ है, लेकिन वो कुछ कर नहीं पाएगा, कभी भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो अगर कर भी देंगे ना तो, तो वो आपके नसीब है, लेकिन कहीं ना कहीं पे आप फिर से उन चीज़ों को जोड़ भी सकते हो। You can again attach, okay, you can again build up that energy. तो मुझे इतना ही दिख रहा है। अभी मैं देख लेती हूँ with the cards. Oracle card से देखना बेस्ट है। Just a second, guys.
Yes you are ready. देखो आप तो तैयार हो, देखिए you are in full mood, ठीक है। सक्सेस है, मैंने आपको बताया था, सफलता तो है ही, एंड उसके साथ साथ पीसफुल रेजोल्यूशन है। जैसे मैंने आपको बताया था कि आपके पेरेंट्स को या आपके पार्टनर को किसी ने प्रोवोक करने की कोशिश किया, थर्ड पार्टी हो सकता है, लेकिन वो कुछ भी नहीं कर पाएंगे, उसमें इजीली सोल्यूशन आ जाएगा। अगर आप अपने काम को रिलेट, काम के सिलसिले के रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम्स में थे, सब लोग आपको फंसाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो कुछ भी नहीं हो पाएगा उनसे, ठीक है। So you are ready to fight also. And yes, देखो यहाँ पे ट्विन फ्लेम है, सन है, यहाँ पे मून है, so union of the souls, forgiveness. अगर कोई इंसान, जैसे मैंने आपको बताया कि दो तीन साल बाद ना, अगर किसी ने आपको हर्ट भी किया है, चाहे वो आपके पार्टनर हो, भाई हो, बहन हो, इवन पेरेंट्स भी हो या कोई और भी हो, ठीक है, माफ़ ऑटोमेटिकली आप कर दोगे, क्योंकि दो तीन साल के बाद ऑटोमेटिकली आप भूल ही जाओगे। अगर आप नहीं भूल पा रहे हो then it is a serious issue जो आपको भूल जाना चाहिए। किसी को माफ़ कर दो, I forgive and I am forgiven. उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया आपको समझना पड़ेगा, because you are in spirituality, ठीक है। आपको स्पिरिचुअल से होके आपको जो है ना दिव्य शक्ति की जो आंख है उससे होके आपको देखना पड़ेगा, उसके नज़रों से देखना पड़ेगा कि उनका संस्कार है वो, ठीक है, उनकी बातें हैं, वो क्यों हमारे साथ ऐसा किए, बाकी तो कोई नहीं किया, ज़रूर उनके कर्म के साथ हमारा कर्म जुड़ा हुआ था, शायद पिछले जन्म में ही ऐसा था, ठीक है। अभी कुछ लोग बोलेंगे पिछले जन्म होते ही नहीं, तो वो उनका प्रॉब्लम है फिर। अगर पिछला जन्म होता ही नहीं है तो एक अमीर घर में क्यों पैदा होते हैं और एक एकदम गरीब घर में क्यों पैदा होते हैं? एक के पास इतना ज़्यादा पैसा कैसे हो जाता है, एक के पास इतना ज़्यादा रेपुटेशन कैसे हो जाता है, और एक के पास होता ही नहीं है, होता ही नहीं, उसका इज्जत ही नहीं रहता है सोसाइटी में। तो ऐसा क्यों है? Because of the karma, because of the action that we do. तो ज़रूर आपके साथ आपके पार्टनर का या कुछ भी, जिसने भी आपके साथ आपके रेपुटेशन को ख़राब करने की कोशिश, ज़रूर उसके साथ आपका कर्म जुड़ा हुआ था, इसलिए ऐसा हुआ। You have to understand the reason and you have to forgive. चलो जाने दो, ज़्यादा टाइम उसके साथ ना बिताए, ठीक है, उसका कर्म उसको भुगतने दो। अगर आपने नहीं भी किया था उसके साथ कुछ भी, तो universe is always the greatest, ठीक है, healer and chartered accountant also. तो बैलेंस ज़रूर हो जाएगा, उसको भी वो कर्म ज़रूर मिलेंगे, क्योंकि मुझे कमेंट सेक्शन पे आते हैं, मैंने इसलिए आपको बताना ज़रूरी समझा। Okay, so this is all about today's reading. I hope you like it, and if you like please do share, subscribe and do comment in the comment section. Till then take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6 for Truth. Always exposes darkness and will expose darkness. Thank you guys and love you a lot and take care.